आज मैं बनाने जा रही हूँ अन्नकूट। अन्नकूट की बनाने के लिए recipe ली है यहाँ पे मैंने कद्दू, गोभी, पत्ता गोभी, लौकी और यहाँ लिया मैंने मेथी, पालक, जो भी सब्जियाँ हो आप ले सकते हो। तो यहाँ पे हमने अच्छे से धो लिया, काट लिया और यहाँ लिया हमने गाजर और यहाँ लिए एक शक्करकंदी, भिंडी और यहाँ लिया मैंने एक सेब और यहाँ लिया मैंने मूंग की दाल छिलके वाली। यहाँ लिए हमने चमले, जिसको हमने सभी दालों को गुनगुने पानी से भिगो के रखा है। यहाँ लिया अरहर की दाल, यहाँ लिए मोठ और यहाँ लिए चावल और यहाँ लिए सूखी वाली मटर, चने काले, यहाँ लिए साबुत वाली मूंग और यहाँ लिया हमने हरी मिर्ची, अदरक, कुछ लिए यहाँ पर खड़े मसाले जैसे तेज पत्ता। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले क्या करना है, एक कुकर लेना है बड़ा सारा और उसमें सारी सब्जियाँ डालनी है बॉईल करने के लिए। तो यहाँ पर हम कुकर के अंदर सारी सब्जियाँ हैं जो अपनी धोने के बाद में डाल देते हैं। तो यहाँ हमने सारी सब्जियाँ जो डाल दी हैं। अब इसमें डालेंगे हम जो पालक, मेथी को भी डाल देते हैं इसी के साथ में। सबसे पहले हम डालेंगे गाजर। अब इसके बाद डालेंगे हम शक्करकंदी। तो यहाँ हमने शक्करकंदी डालने के बाद में अब डालेंगे यहाँ पे अपने, तो यहाँ हम सब्जी को थोड़ा सा हिला लेते हैं, यानी बैठा लेते हैं अच्छे से नीचे। और यहाँ डालेंगे सेब कटा हुआ एक। अब डाल देंगे मेथी, पालक और मूली के पत्ते। तो यहाँ हमने मूली पत सारी सब्जियाँ जो हरी वाली डाल दी है इसके अंदर, कुकर के अंदर। अब हम कुकर को गैस पे चढ़ा देते हैं। यहाँ डालेंगे तीन से चार गिलास पानी। तो यह हमने पानी डाल दिया है। और अब इसी के साथ ही डाल देते हैं नमक। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार तीन से चार चम्मच छोटी। तो यहाँ हमने नमक डाल दिया है और यहाँ पे दो सीटी आने तक हम गैस पे ही ऐसे ही चढ़ा देंगे कुकर को। यहाँ लिया हमने छोटा कुकर, जिसमें डालेंगे अपनी दालें, जो हमने दालें भिगो के रखी हैं गुनगुने पानी में। गुनगुने पानी में हमने इसलिए भिगोई क्योंकि दालें हैं जल्दी से अच्छे से भीग जाती है गुनगुने पानी से। तो यहाँ हमने काले चने, मटर और साबुत वाली मूंग डाल दी है कुकर के अंदर। और अब डालेंगे चमले। तो आप भी इस तरीके से आपको जब कभी भी जल्दी अन्नकूट बनाना हो और दालें आपके पास में भीगी नहीं हो तो इस तरीके से गुनगुने पानी में आप भी भिगो के रख सकते रख सकते हैं और आपकी दालें हैं सो फटाफट भीग जाएगी। तो यहाँ हमें अरहर की दाल भी डाल देते हैं कुकर के अंदर और इसी के साथ ही डाल देते हैं मोठ।
तो यहाँ हमने मोट को भी डाल दिया है और अब डाल देंगे अपनी छिलके वाली दाल। इन दालों से बहुत ही अन्नकूट टेस्टी बनता है, तो आप भी ज़रूर डालें। और यहाँ लिए हमने चावल, तो दोनों कुकर को हमने चढ़ा दिया है गैस पे। तो यहाँ हमारी दो दो सीटी दोनों कुकर में आ चुकी है। इधर हमारी सब्जी में भी दो सीटी लग चुकी है और इधर हमारी दाल में भी दो सीटी लग चुकी है। तो आपको मैं दिखा देती हूँ किस तरीके से हमारी सब्जियाँ जो गल के तैयार हुई है। तो यहाँ देखिए दो सीटी में एकदम सारी सब्जियाँ जो हलवा हो चुकी है। तो इसी तरीके से हमें अन्नकूट बनाने के लिए सब्जी चाहिए। तो यहाँ हमने अच्छे से इसको, अगर आप थोड़ी बहुत सब्जी साबुत भी रहती है तो इस तरीके से दबा दबा के वो एकदम हलवा सी हो जाएगी। और इधर हमारी दाल भी पक के तैयार हो गई है। तो हम कुकर को दोनों को खोल देते हैं। ये देखिए इस तरीके की हमें चाहिए अन्नकूट बनाने के लिए सब्जी, ये देख लीजिए। तो इधर हम दाल की भी सीटी खोल देते हैं कुकर की। तो यहाँ हमने तड़का लगाने के लिए एक भगोना लिया, भगोना में डालेंगे देसी घी दो बड़े चमचे। तो घी को अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो घी अच्छे से गर्म हो गया और अब डालेंगे कड़ी पत्ते, दो सूखी लाल मिर्ची और यहाँ लिए मैंने कुछ खड़े मसाले, चक्रफूल, जावित्री, बड़ी इलायची और दालचीनी। तो खड़े मसालों को हल्का सा भून लेते हैं हम। तो उसी के साथ ही डालेंगे यहाँ पर तेज पत्ते। अब चलाते हुए मसालों को अच्छे से सेक लेंगे दो से तीन मिनट तक, ताकि खड़े मसाले हैं जो अच्छे से पक जाएं। अब इसके बाद डालेंगे हम यहाँ पे थोड़ी सी काली मिर्ची, लौंग। तो इनको भी अच्छे से सेक लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे खड़े मसाले अच्छे से सेक चुके हैं। यहाँ लिया हमने अदरक, काली मिर्ची और हरी मिर्ची। तो इनको भी हम खड़े मसाले के साथ में अच्छे से भून लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे अदरक, हरी मिर्ची, काली मिर्ची का पाउडर अच्छे से सिक चुका है। यहाँ डालेंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और इसी के साथ ही डाल देंगे दो से तीन चम्मच छोटी लाल मिर्ची पाउडर। धनिया हम नहीं डालेंगे। और अच्छे से मसालों को भून लेते हैं चलाते हुए। तो यहाँ मसाला हमारा अच्छे से पक चुका है। ये देखिए तेल घी अलग होने तक हमने अच्छे से भूनना है मसालों को। तो अब डाल देते हैं हमारी सब्जियां जो हमने पका के रखी है और अच्छे से मिला लेंगे सब्जी डालने के बाद में मसाले के साथ में। तो यहाँ हमने अच्छे से मिला लिया। ये देखिए कलरफुल सब्जी हमारी बनके तैयार हुई है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। और यहाँ डाल देंगे अपनी दाल चावल।
तो इसको भी डालने के बाद में अच्छे से मिला लेते हैं। तो यहाँ हमने अच्छे से मिला लिया है। ये देखिए कितना शानदार खुशबू आ रही है। अब हम लगाएंगे इसमें काजू बादाम का तड़का। तो यहाँ पे हमने दो चम्मच घी लिया है, तो इसमें थोड़े से करेंगे रोस्ट ड्राई फ्रूट। तो यहाँ पे हमने काजू बादाम को डाल दिया है घी के अंदर। और इधर हमारी थोड़ी सी खदक भी रही है सब्जियाँ हैं जो, और थोड़ी सी लिए मैं यहाँ पे किशमिश। तो यहाँ हमने घी के अंदर अच्छे से पका लिया है और इसको सारी अन्नकूट के काजू बादाम को डाल दिया। अब डालेंगे यहाँ पे थोड़े से अनार, अनार के दाने। यहाँ मैंने एक अनार लिया है, तो अनार को भी हम लास्ट में डालेंगे, पहले नहीं डालेंगे। तो लीजिए हमारा आज का मज़ेदार अन्नकूट की रेसिपी है जो बनके तैयार है। अगर आपको अन्नकूट की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाना।